ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है हम बात कर रहे हैं बाम सेफ की और बाम सेफ के बारे में हम जान रहे हैं इस विकारिक्टम के माध्यम से हमाए साथ हैं वामन में शान जी इस वक्त आप इस चैनल को सब्स्राइब कर लें और अगर हमारा ये कारिक्टम आपको अच्छा लगे तो इस कारिक्टम को जरूर शेयर करें और इस चैनल के जरीए हम आप तक बहुजन मुद्दों की सार्थ चर्चा पहुंचाते रहेंगे पांसो सिटो पर प्रभाव डालने वाला पुल्टिकल क्लाउड दस साल में पैदा हो जाएगा पांसो लोग सबाने प्रभाव डालने वाले आपके इस पावर का लाथ किसको में लेगा हम जिसको चाहे उसको हरवा देंगे जिसको चाहे उसको जितवा देंगे बीएसपी को कब जित्वाएंगे साथ? बीएसपी को हम लोगों ने भटके हुए लोगों की पार्टी घोशित कर दिया अच्छा भी शब्दकार खाषिराम जी ने बनाया था बहुजन मायावती ने बनाया ब्रामन समाज पार्टी बीफ और ब्रामन वो ब्रामनों के लिए बुद्दे उठाते हैं मंदीर खोलो मंदीर बनाएंगे मुर्ती बनाएंगे राम मंदीर का समर्थन कर दिया ये तो RSS भी करती है ना RSS भी बाबा साहब की जहनती मनाती है बड़े पहमाने पर और RSS सभी के इस प्रकार की चीजे करती रहती है तो क्या दिखा थे इससे क्या चोटी मचली बड़ी मचली को निगल जाएगी अच्छा अगर RSS बाबा साहब का जनमदीन मनाती है तो वो मचली को जाल दालती है ताकि मचली को जाल में फसाया जासके तो जब कोई परशिराम का मंदिर बनाने का बादा करता है तो वो ब्राह्मन उसके जाल में अटकने माला है नहीं तो अटक तो गया था आभी एक बार सरकार उसके बादिम से बनी तो थी EVM में घोटाला करवा कर माया होती की सरकार बनाई गई EVM में घोटाला करवा कर समाजवादी पार्टी की सरकार बनाई गई और जब दोनों को फाइदा देने के बाद जब BJP ने 300 से ज़्यादा सीते जीती तो ये दोनों के दोनों चिला है कि EVM में घोटाला हुआ घोटाला तो हुआ था बात सही है तो BJP ने जवाब दिया जब तुमको बहुमत मिला तो अब हमने तो नहीं कहा था कि घोटाला हुआ जब 2007 में मायावती को बहुमत मिला तो BJP ने कहा हमने तो नहीं कहा घोटाला हुआ कि अकेले BSP को बहुमत का इसे मिल गया अकेले समाजवादी को बहुमत का इसे मिल गया अकेले दोनों पार्टी बहुमत हासिल करने वाले अगासिल करने के लाइक नहीं थे और जब उनको रिजल लगा तो उनको खुद आच्चरे हुआ कि हमको clear majority कैसे मिली ये clear majority EVM के द्वारा उनको घोटाला करवाके फाइदा दिया गया ताकि तीसरी पार जब हम घोटाला करके BJP जब सत्ता में आएगी उनका नाम लेकर EVM का नाम लेकर ये लोग किल लाएंगे तो हम इनका मुँ बन करेंगे कि तुमको बहुमत मिला तो हमने तो नहीं कहा था कि वियम में घोटाला होके तुमको बहुमत मिला तो ऐसा जवाब देने के बाद BJP के लोगों ने SP और BSP के लोगों का मुँ बन दो गए तो उनके पास argument नहीं था और आपके जानकारी के लिए थोड़ा बता दू मैंने मायावती को चुनाओ के दो तीन मैने पहले सारे documentary evidence भेजे थे कि ये चुनाओ में 2012 के चुनाओ में विधान सबा में आपके साथ नहीं 2017 के चुनाओ में आपके साथ में दोका दड़ी होने वाली है आप सतर्ग रहो जब मायावती ने उसके तरफ ध्यान नहीं दिया और ऐसे हुआ तो मायावती वो पेर में चार बज़े शिंगी पर आई और कहा कि हमारे पुनाने बामिशेट के साथियों में हमें सारा ڈाटा भेजा था अपने उसके तरफ ध्यान नहीं दिया, वो डाटा में नहीं भेजा था मगर माया होती बाद में जागी, तब तक कुम्भकरन के तरह सोती रही मैंने सारा डाटा देने के बाद उसके तरफ ध्यान नहीं दिया और EVM का मुद्दा उठाया नहीं तो उसके साथ जब धोकादली हुई, धोकादली हुई, तो फिर टीवी पे आके बोला कि EVM में घोटाला हुआ और घोटाला हुआ, तो फिर इन्होंने अंगामा किया अंगामा करने के बाद बीजेपी के लोगों ने उनको ये जबाब दिया कि आपको जब वहुमत मिला तो हमने नहीं कहा, इसके बावजुद भी जब मायाउती ने आंदुलन का ऐलान किया मायाउती को मेसेज दिया गया, बीजेपी के सेंट्रल गॉर्मेंट ने कि बहें जी आप जेल में जाना चाहती है तो हमें इतराज नहीं है, हम आपका स्वागत करेंगे मायाउती को मेसे चला गया कि सेंट्रल में बीजेपी की सरकार है और मायाउती को जेल में डालनी की फाइल ये सेंट्रल गॉर्मेंट के पास है तो जो अंदुलन गोशित किया था मायावती ने वो अंदुलन पीछे ले लिए आपको भी मालूम होगा जो अब भविश्य जो मायावती के बियेस्पी का जो भविश्य है उख उसका कोई भविश्य नहीं है उनके 21 मेंबर पार्लामेंट चुन कर आये थे सारे देजबर में एट्रोसिटीज होती थी स्टी स्टी पर एक बार भी मुद्दा नहीं उठाया नहीं तो अगर बियेस्पी का भविश्य नहीं है तो उसके पैरलल कोई दूसरी व्यवस्था इस वक्त है कोई विकल्प है विकल्प तो शुन्ने में खड़ा नहीं होता है ना उसके लिए तैयरी करनी पड़ती है और हमारी वज़े से ही तो बियेस्पी का विकल्प बना था बामसिप की वज़े से बामसेफ तो मदर और्गनाइजेशन है कांसिराम साहब का ही एक सपना था यह मैं क्या कह रहा हूं कि बामसेफ नहीं BSP पाइदा की थी तो इसका मतलब है बामसेफ के पास असिम संभावनाएं है राजनीती में सफलता है हासिल करने की जितनी काशिराम जी ने BSP बनाने के दवरान ताकत थी, अभी उसके ज़्यादा ताकत हो गई है, और आने वाले समय में इसका रिजल्ट आएगा, अच्छा अच्छा अच्छल में, BJP सेंटर में पहुँचने के लिए 1925 को RSS बना और 99 को अटल वियारी प्रदान मंत्री बने और वो भी 24 पार्टियों के समर्षंचे, तो 25 और 99 74 साल लग गए उनको, अभी तो हमारे बाम सीप की गतिवीरियों को केवल 43 एर हो गए, अगर 78 अगर… तो हमारे बने के सार्ट में प्रदान में प्रदान में प्रदान में प्रदान में आपको याद हैं, इमर्जनसी के बाद, 98 लोग सबार की सीटे जनसंग की चुन कर आई, और उसके बाद, ये जो दावपे सा जनता दल में बिलिन करने का, जनता पार्टी में और पहले नंबर का फाइदा जनता संग को हुआ, क्योंकि लोगदल को ज़्यादा सीटे चुन कर आई थी चरंग सिंग को मगर वो पार्टी खतम हो गई और सबसे ज़्यादा जनता पार्टी का सबसे ज़्यादा फार्टी का सबसे ज़्यादा जनसंग को हुआ और उसने बाद में भारतिय जनता पार्टी बनाई मालूम है इसके बारे में इतियाद मदूली में ने दोरी सदश्यता का मुद्दा उठाया था दोरी सदश्यता का मुद्दा उठा कर कि BJP के लोग RSS से भी जुड़े हैं जनता पार्टी से भी दुड़े हैं इनके पाद दोरी सदशता है तो जनसंग तो जनता पार्टी में विलिन करने के बाद भी अपने मदर आर्गनाजिस्टिंस से अलग नहीं हटा समझ रहा क्या मगर ये तो परशुराम की मूर्ती बनाएंगे और राम के आदर्शो पर योगी को चलना चाहिए कुंसा आदर्श राम का चंबुक की हत्या करने का अमराट ब्रोधत मौर्यकी अलपकालिम बच्चे की हत्या करने का और अपने प्रिगनंट सीता को जंगल में भेजने का ये आदर्श राम का ये ये सब राजनिती में तो ये सब चलता रहता है चलता रहता है हम समझते हैं मगर उसको बोलते रन नीती तो रन नीती मैं यही तो फर्क बता रहा हूँ मैं यही फर्क बता रहा हूँ यही फर्क बता रहा हूँ आपके समझ में नहीं आ रहा है वो बता रहा हूँ मैंने बिस्प भी यही कहती है प्राम्वन का सेंटर्ल में गवर्मेंट है लेकि छोटी मस्लिया बड़ी संख्या में अगर आजाए तो बहुत बड़ी संख्या में जब आजाती है तब हो सकता है वामसे और तमाम सारे लोग मिल जाए तो इसमभव भी है आप हाइपोतेसिस की बात कर रहे हैं मैं reality की बात कर रहा हूं आज की आज की आप भविशय की बात कर रहे भविशय में अगर 50 परसेंट भुटता हो कहा है तो बड़ी मचली बन जाएगी न तो आप तो प्रयास करी है न मैं इस मुद्धे पर बात नहीं कर रहा हूं ये कहने का मतलब है कि हम तो ब्रामनों का इस्तिमाल कर रहे हैं तो मैं आपको और एक तथ्ष बताता हूँ आप लोगों को बत्रकारों को ये जानकारी रही है नहीं है बियास्बी को ब्रामन कभी औट नहीं दालते जब BSP किसी ब्राह्मन को टिकट देती है उस ब्राह्मन को ब्राह्मन ओट डालते है आपको पता होना चाहिए मानेवर आप पत्रकार लोग है आपको हमारे पात जो डाटा है वो आप लोग लेना चाहिए BSP जब किसी ब्राह्मन को टिकट देती है तो ब्रामन उस ब्रामन को टिकेट देते हैं उत्तरबदेश में अठा लोग सबाकी सीटे हैं रिजर्व एक भी नहीं आती एक भी नहीं आती क्यों? वो रिजर्व सीट में इनको शडूलकाज के लोग ओड दालते हैं 21% 21% से तो सीट आती नहीं है मगर उस पर ब्रामन उसको ओड देता नहीं है बैकवर्ड क्लासेस को टिकेट देती हैं माय होती उसको ब्रामन, शत्रिये, वैश ये लोग ओड दालते तो मैं ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि छोटी मचली, बड़ी मचली को निगल रही है या बड़ी मचली, छोटी मचली का इस्तमाल कर रही है कि जो रन्नीती, आरेशस और बीजेपी वाले अमल में लाहे थे जन्ता पार्टी के दवरान वो रन्नीती और बीएस्पी की रन्नीती में बहुत बड़ा अंतर है मायावती ने कहा ना, हाती नहीं गनेश है प्रामनों ने कहा क्या, हाती नहीं गनेश है मायावती ने कहा, अरे तो ब्रामनों को कहना चाहिए था, हाती नहीं गनेश है हाती नहीं गनेश है मायावती कह रही है ये कहना चाहिए प्राहमनों को नहीं नहीं ये आती नहीं गनेश है ब्रह्मा विष्णु महेश मायावति जब कह रही है कुन सी बिचार धरा बिचार धरा कि दर है नहीं तुझ इबाद सुनो मेरे बात सुनो तुर आओ रागी सुनो शेडूल कास्ट के लोगों के बाहर काशी राम जी ने बैकवर क्लास के लोगों को शेडूल कास्ट में एक चमार जाती है महरास्टा में बाहर है तो चमार के आगे जो शेडूल कास्ट के लोग है 21% और ये 15-16% तो सारे शेडूल कास्ट के लोगों को कट्टा करने का जो अभियान था, वो इसमें बहुत हद तक काशिराम जी सपल हो गये थे, उसके पीछे आ गई मायावची, आपको पता है, रिजर्व सीट में 17 सीटे बीजेपी ने जीती, और 17 में 17 सीटे बीजेपी की नौन चमार चेडूल कास ने जीती, पता है आपको, इ मायावची को इसलेशन करना चाहिए, कि हमारे साथ सारे शडूल कास ते, आज हम जमारा में रहे गए, तो ये तो ये वो जो हमारी अबजेक्टिव आइडिलोजी छोड़ने का नतिजा है न, जब उन्होंने छोड़ दिया, जा बीजेपी के नरिंद्र मोदी को इतनी हिम् कि वो बीजेपी की RSS की लाइन को छोड़ करके सेंट्रल गौवर्मेंट स्टेबलाइज कर सकता है, अगर RSS इचारा कर दे तो दिल्ली में, दिल्ली में जो सपोर्ड करने वाले जो नरिंद्र मोदी को RSS के सपोर्ड करने वाले रोग है पार्लामेंट में, वो अगर विड अपको उनका भी कभी इंटेर्यु देना लिखाना जाइए मभायावती ने कहा कि केवल मेरे प्रती निस्ता रखने वाले रोगों प्रती निस्ता रखने वाले को भी नहीं रखा जाएगा प्यान्सिप तो बदर ऑर्गनाइजेशन है और वो अपने आपजेक्टिव आईडियोलॉजी के साथ कमिटेड है और वो समझोता करने वाला नहीं है रनीती समझ में आती है रनीती का मतलब है अपने उद्देश विचारधारा से समझोता किये बगेर अपना काम करना जे जे जब काशिराम सहाब थे उसी समय आपने उनको उनका साथ छोड़ दिया था और वो क्या वज़ें थी क्या कौन से वज़ें उस वक्त तो आईड़ लगी भी थी तो अली गड़ में काशिराम जी को एक शेडूल कार्ज के आदमी ने सवाल पूछा जब बीसपी नहीं बनी थी, सवाल पूछा, कि बीपी मोरिया आफी की तरह बात करता था, धोक आदे की चला गया कॉंग्रेस ने, तो आप पर हम विश्वास क्यूं करें, मुपर सवाल पूछा, काशी राम जी ने खुदी का हम को, काशी राम जी ने उसको जबाब दिया, सुन लो बहुत इंपोर्टन जबाब है, ताकि मैं मामसे बनाया हूँ, मामसे बना रहा हूँ, अगर इस तरह से कोई धोके बाजी करेगा, तो दूद में पढ़ी मखी के तर मानिवर काशी राम साब ने ये कहा था कि जो गद्दारी करेगा, वो उसे बाहर निकाल देंगे और बाहर आप निकल गए, तो बामसे जो है, ये कोई काशी राम जी का प्राइविट लिमिटेड कंपनी नहीं थी, जिंदगी लगाने वाले लोगों का संगधन था, तो जब केवल मायावती को प्रमोड करने का काम काशी राम जी ने किया, बामसेफ के बहुत सारी बातों के विरोध में जब उन्होंने काम किया, तब बामसेफ ने ये फैसला किया, काशी राम जी को नहीं छोड़ा, समझे गया, बामसेफ ने अपना जो अब्जेक्टिव है, उसी के साथ कमिटमेंट करते हुए अपना बचाव किया, और 13 स्टेट और 140 जीलों में बामसेफ थी, उसको 31 राज्यों और 542 जीलों में पहुचाया, इस आंदुरन को बचा लिया, कोई कहता है कि मायावती ने बचा लिया आंदुरन को, लोग कहरें उनके सपोर्टर, कि अभी मायावती से इस आंदुरन का कोई भविश्य नहीं है, हमारे पास तेलिपोन कर रहे है, कि अभी आप से कोई उम्मीद है, नहीं, आपसे उम्मिद तो सभी को है, बट अगर उस वक्त कांसिराम सहाव ने मायवाती जी की जगा आपको प्रमोट किया होता तो आप रहते हैं। अगर वो खतम हो गई होती, तो फिर वो मुमेंट का क्या होता जो आज हमसे लोग संभावना अव्यक्त कर रहे हैं कि अभी आप से हमें भविश्य में अपिक्टाय है, तो यह जो संभावना आज लोग देखते हैं, यदि हमने उस समय वो फैसला नहीं किया होता, तो क्यों आपको लगा कि वो खतम हो जाएगी, जबकि कांसिराम साहब ने कहा था कि अगर इससे कोई गद्दारी करेगा तो उसको निकाल देंगे, तो आपने यह क्यों सुचा कि अभावन से फिर वो खतम हो जाएगी, जिस मकसद के लिए बनाया गया था, उस मकसद के लिए अड़ा रहा, वो चाहरे थे मकसद छोड़ दें, वो चाहरे थे, नहीं, नहीं, देशको बहुत सारी बाते और करेंगे हम मानने वावन में शाम जी से, इस वक्त एक ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद जल्दी मेरेंगे.